Next question. Uh, question says a man pushes a wall and fails to displace it. He does, uh, options है negative work, positive, uh, but not maximum work, no work at all या फिर maximum work. Uh, यहाँ पे अपना आंसर होएगा option number C, uh, no work at all, uh, because हमें, uh, डेफिनेशन से पता है कि work done is equal to F dot S होता है, और जब भी हम वर्क डन निकाल रहे हैं, एफ आपका अप्लाइड फोर्स है जिसका आप वर्क डन निकाल रहे हैं, और एस जो है ये आपका डिस्प्लेसमेंट है। इसको समझने की बहुत ज़रूरत है। Uh, displacement of a point of application, ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ द ऑब्जेक्ट नहीं है, ये ध्यान रखना है। यहाँ पे कई बार स्टूडेंट इस पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं। ये आपका डिस्प्लेसमेंट है पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का। इसी वजह से हम कहते हैं कि जब कोई बंदा सीढ़ियाँ चढ़ता है, मान लीजिए ऐसे ऐसे करके सीढ़ियाँ हमने ऊपर चढ़ी हैं, तो नॉर्मल का वर्क डन जीरो होएगा, बिकॉज जब यहाँ पे और यहाँ पे आपका नॉर्मल फोर्स अप्लाई हुआ ऊपर चढ़ने में, उस टाइम पे जिस पॉइंट पे आपका नॉर्मल फोर्स लगा वो पॉइंट पीछे रह गया, इसलिए नॉर्मल का वर्क डन जीरो कहा जाता है when we are climbing a stair. Similarly अगर हम वॉक कर रहे हैं यहाँ पे, तो वॉक करते करते स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क डन हम जीरो कहते हैं, बिकॉज जिस पॉइंट पे आपका स्टैटिक फ्रिक्शन लगा वो पॉइंट पीछे रह गया। ये वाला तो बड़ा सिंपल सवाल है, पर ये, अ, डेफिनेशंस आपको ध्यान रखनी होंगी। Right, so based on this हम कह सकते हैं कि option number C, uh, no work at all will be the right answer.